लीसा हेडेन ने शेयर की बेबी बंप तस्वीर जल्द बनेंगी दूसरी बार माँ मॉडल और बॉलिवुड एक ट्रेस लीसा हेडेन लीसा हेडेन के घर एक बार फिर नन्हा मेहमान आने वाला है जी हा लीसा इन दिनों अपनी प्रेगनेंसी को खुब एंजॉय कर रही है लीसा हेडेन लीसा हेडेन अपने दूसरे बच्चे के साथ प्रेगनेंट है सोशल मीडिया पर लीसा लीसा अपने बेबी बंप को फ्लॉंट करती रहती है ऐसे में अब लीसा लीसन ने नई फोटो चेयर की हैं इन फोटोज में लीसा लीसन ने बहुत खुबसूरत ब्लू ट्रेस पहनी हुई है फोटो को उनके बेटे जायक लालवानी ने फोटो बॉंब किया है इस फोटो को शेयर करते हुए लीसा ने लिखा जल्द ही दो लोग मेरी फोटो को फोटो बॉंब करेंगे इस फोटो में एक ट्रेस के चेहरे पर खुशी साफ जलक रही है अपनी दूसरी प्रेगनेंसी से लीसा बहुत खुश है बीते दिनों उन्होंने अपने फैंस को सोशल मीडिया के जरिये अपनी प्रेगनेंसी की खुशक बरी दी थी लीसा ने साल 2016 में अक्टूबर में डिनो लालवानी दीनो लालवानी के साथ शादी कर ली थी दूसरी बार प्रेगनेंट है ली जाहे डेन फ्लॉंट किया बेबी बंप देखिये तस्वीरें माई 2017 में उन्होंने अपने पहले बेटे जैक को जन दिया था लीसा लीस फिल्हाल लंबे समय से फिल्मों से दूर है कंगना के साथ फिल्म क्वीन में अहम रोल ने भाचु के लिए लीसा लीसा फिल्मी लाइफ को लेकर खास महत्रा कांशी नहीं है और वे अफ़े अपनी लाइफ को भिंदास अंदाज में जीने के लिए जानी जाते रही हैं लीसा लीसान ने फिल्म कुरी 스य खाफी सुर्खियां बटोरी थी इसके अलावा वेव द शौकीन्स और हाउसफुल तीम जैसी फिल्मों में भी नजर आ चुकी है मॉडल के तोर पर अपने करियर की शुरुआत करने वाली लियसाल लीसक काई पॉपुलर लाइप स्टाइल मैग जीन्स में फीचर हो चुकी है लीजाल लीसक को अनिल कपूर ने एक कॉफी शौप में देखा था फिर कुछ दिनों बाद उन्हें अनिल कपूर के प्रड़क्शन की फिल्म आयशा में आर्ती मेनन का रोल ओफर हुआ इस किरदार की तैयारी के लिए लीजाल लीसने नियूयोर्क जाकर टीन महीने तक एक तिंग की ट्रेनिंग भी ली और बाद में मुंबई आकर हिंदी भी सीखी उन्होंने सोनम कपूर और अभएक दे ओल स्टार फिल्म आयशा से अपने करियर की शुरुआत की थी